में रेलवे एक और नई रेलवे लाइन का काम फिर से चालू कर चुकी है और इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे इस प्रोजेक्ट के डिटेल्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह लेटेस्ट वीडियो अपडेट। उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए हैं सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। बिहार की इस नई रेलवे लाइन का काम अब दोबारा शुरू हो गया है, जो बिहार में 16 साल से रुकी हुई थी। इस महत्वपूर्ण परियोजना की लागत लगभग 4000 करोड़ की है, जो बिहार के संचालन और सामाजिक विकास में महत्वपूर्ण योगदान देगी। यह रेलवे लाइन पूरा होने के बाद औरंगाबाद से पटना जाना बहुत आसान हो जाएगा। हम बात कर रहे हैं औरंगाबाद बिहटा रेलवे लाइन के निर्माण कार्य के बारे में। इस परियोजना के शिलान्यास 16 अक्टूबर 2007 को बिहटा में पूर्व रेल मंत्री ने किया था और इसके बाद से परियोजना असफल रही। पुरानी योजना के तहत सर्वे का कार्य सिर्फ 10 किलोमीटर तक कंप्लीट हुआ, इसलिए अब नए सिरे से सर्वे की प्रक्रिया शुरू हो गई है। औरंगाबाद बिहटा रेलवे लाइन को रेलवे बोर्ड नया रूप देने की योजना बनाई है। इसके तहत नया रेलवे ट्रैक बनाने के लिए सही रास्ता भी खोजा जाएगा। इस रिपोर्ट के आधार पर प्रस्तावित रेलवे लाइन के लिए भूमि अधिग्रहण शुरू किया जाएगा। औरंगाबाद से पटना लगभग 150 किलोमीटर की दूरी है। इसे तय करने में चार घंटे का समय लगता है, लेकिन इस रेलवे लाइन बन जाने के बाद यह दूरी सिर्फ डेढ़ घंटे में कंप्लीट होगा। औरंगाबाद रेलवे लाइन एक प्रोजेक्ट है जो कि इलाके में बहुत कुछ नया कर सकता है। इससे क्षेत्र का विकास तेज गति से होगा। इससे पटना आने जाने का समय आधा से भी कम हो जाएगा। और पूर्व मध्य रेलवे के सीपीआरओ ने कहा कि रेलवे बोर्ड ने प्रस्तावित औरंगाबाद बिहटा रेलवे लाइन परियोजना के सर्वे के लिए तीन करोड़ रुपए दिए हैं। ऐसे में वर्तमान में परियोजना का मूल्य अब चार हजार पचहत्तर करोड़ रुपए हो चुका है। आने वाले नई ट्रेनों का Latest update के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं।